नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है।
दोस्तों, मालदीव से एक भारत के लिए बहुत ही बुरी खबर आ रही है। दरअसल बात यह है कि भारत के तिरालीस नागरिकों को मालदीव से देश निकाला दे दिया गया है। ये वहाँ पर घूमने के लिए नहीं गए थे, ये जो भारतीय थे ये वहाँ पर बिजनेस करते थे, वहाँ की अर्थव्यवस्था पर ये अब कंट्रीब्यूशन करते थे। इनका एक बड़ा वहाँ पर बिजनेस था, अच्छा खासा डेवलपमेंट में सहयोग देते थे ये मालदीव में। पूरा मामला क्या है, आइए विस्तार से समझते हैं। दरअसल दोस्तों, मालदीव के जो राष्ट्रपति हैं अभी मोहम्मद मुइज़्ज़ू, ये भारत के विरोध में इतने ज़्यादा अंधे हो गए हैं कि इन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि क्या अभी अच्छा है क्या बुरा है। ये कम्प्लीटली इस वक्त चाइना के इन्फ्लुएंस में आ चुके हैं। ये इन्होंने अभी भारत के तिरालीस नागरिकों को देश से निकाल दिया है। और कारण क्या बताया है निकालने का? इन्होंने उसको ये बताया कि ये अवैध गतिविधियों में सम्मिलित हैं, ये अवैध रूप से अपना बिजनेस वहाँ पे कर रहे हैं, जबकि ये लोग वहाँ पर काफ़ी टाइम से बिजनेस कर रहे हैं और इनको तब याद नहीं आई, आज इनको याद आई कि ये लोग अवैध बिजनेस कर रहे हैं। और सेम तरह के बिजनेस चाइना के लोग कर रहे हैं, वो इनको बिल्कुल दिखाई नहीं देता है। और चाइना के लोगों को इन्होंने बिल्कुल भी बाहर नहीं निकाला है। इसमें भारत को ही स्पेशली इन्होंने टारगेट किया है। ये भारत के साथ रिश्ते अच्छे नहीं करना चाहते हैं। ये भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा चिंता का विषय है, क्योंकि भारत सरकार को भी इसको बहुत ही अच्छे तरीके से उठाना चाहिए जो अप्रोप्रिएट मंच हो, क्योंकि इससे क्या होगा कि अभी साढ़े चार साल मोदी की सरकार और रहने वाली है, तब तक ये तो और न जाने कितना क्या करेंगे भारत के लिए। इससे भारत की भी छवि भी खराब होती है और कहीं ना कहीं भारत के नागरिकों को भी परेशानी होती है। भारत जबकि मालदीव के लिए हमेशा अच्छा सोचता है, इवन कि अभी हमारा जो बजट आया था उसमें भी हमने मालदीव के लिए सहायता के लिए फंड को प्रोविज़न किया हुआ है। हम इनको फंड देंगे, इनकी हेल्प करेंगे, और इनसे हमें क्या मिलता है? इनसे हमें मिल रहा है अपने वहाँ से देश से निकाल दिया गया हमारे देश के लोगों को, इवन कि हमारे जो वहाँ पर सैनिक हैं हमें उन्हें भी निकालना है। मार्च तक वहाँ से हमारे सैनिक वापस आ जाएंगे इंडिया में। और वो जो ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में है, उनका जो मिलिट्री के पर्सनल का नंबर है वो करीब अस्सी हमारे सैनिक हैं मालदीव में, उनको वहाँ से निकालना है। जबकि ये जो सैनिक हैं ये वहाँ पर मालदीव के ही हेल्प के लिए हैं, वहाँ की सेना को ये ट्रेनिंग देते हैं हमारे सैनिक, और मालदीव बताइए इस तरह की चीज़ें कर रहा है। भारत सरकार को ज़रूर इसमें कुछ कड़ा कुछ सोचना पड़ेगा और कुछ कॉन्क्रीट सोचना पड़ेगा, क्योंकि इस वक्त मालदीव में जो राष्ट्रपति ये कम्प्लीटली चाइना के इन्फ्लुएंस में है, और चाइना तो कैसे भी भारत के बारे में तो अच्छा नहीं सोच सकता है, तो कुछ ना कुछ तो ज़रूर करना पड़ेगा। दोस्तों, अब इससे जुड़ी हुई अगर कोई और डेवलपमेंट आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आ जाऊंगा। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।